हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है, जो अभी अभी आपका DELHI FOREST GUARD का पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है। काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी मैं जीए के, गणित के, रीजनिंग के, इंग्लिश के, हिंदी के सवाल लेकर आया हूँ, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों आपके अगले शिफ्ट में यहाँ से दस से बारह सवाल रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज जल्दी से सभी सवालों के उत्तर देख लेते हैं, सभी सवालों की आंसर की देख लेते हैं जल्दी से, आगे बढ़ लेते हैं, देख लेते हैं। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अगर आप अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, सारी ट्रिक आपको यहीं पर मिल जाया करेगी। सभी प्यारे बच्चे ज्वाइन कर लेंगे जल्दी से। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ये नीचे लाल कलर का बटन होता है, इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते गाइस पहला सवाल क्या पूछा गया। बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है गाइस, सब्सक्राइब कर लेंगे। पहला सवाल आपके सामने है, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस दो हज़ार बीस के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो गाइस ये जीता नोवाक जोकोविच ने। इंपॉर्टेंट सवाल था, देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो गाइस ये हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। देख लेते हैं अगला, अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला था? तो गाइस ये मिला था मदर टेरेसा को। मदर टेरेसा इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइस ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को। तेरह फरवरी सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को किस पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया है? तो गाइस इनको किया गया है नोबेल शांति पुरस्कार के लिए। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को दो से तीन सेकंड लगेगी। आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया दोस्तों, पहली शिफ्ट के सवाल है, अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो गाइस इनका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, एंटोमोलॉजी का संबंध किससे है? तो गाइज ये आपका है कीट विज्ञान से। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। दोस्तों सभी सवालों को मैं ट्रिक से कराऊंगा। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, मंडरेका कप किस खेल से संबंधित है? तो गाइज ये आपका फुटबॉल के खेल से संबंधित है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन किस देश ने करवाया? तो गाइज ये करवाया है सऊदी अरब ने। सऊदी अरब इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो गाइज ये की थी गुलबदन बेगम ने। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, दोस्तों ये आपका गलती से आ गया, इसको मत करना। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, किस दिन विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है? तो गाइज ये मनाया जाता है 15 मार्च को। 15 मार्च इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइज ये किया गया है कपिल देव त्रिपाठी को। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइज इनका नाम है विनोद कुमार यादव। देख लेते गाइज अब थोड़े इंग्लिश के सवाल भी देख लेते क्या क्या पूछे गए। पहला सवाल आपके सामने है, इंग्लिश का क्या पूछा गया? तो गाइज सवाल को जल्दी से मैं लॉजिक से बता देता हूं। आपके सामने जो सेंटेंस लिखा गया है, बोल रहा है कि यहां पर क्या आएगा। तो दोस्तों जो भी आपका ये खाली जगह है ये किस पे डिपेंड करेगी? ये इसके टेंस पे डिपेंड करेगी, क्योंकि ये आपका पास्ट इंडेफिनेट चल रहा है, यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म यहाँ पर चल रही है। तो दोस्तों इसके अनुसार आपका ऑप्शन कौन सा आएगा? ये ऑप्शन तो आपका गलत हो जाएगा, ये भी आपका गलत हो जाएगा, पहला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आएगा हैविंग फेल्ड। हैविंग फेल्ड इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है गाइस, आप लोग इस तरीके से ये सवाल कर सकते थे। तो दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा आपका third option, sorry second option, second option इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, आपसे पूछा है इसका पर्यायवाची पूछा है यानी सिनोनिम पूछा है, इसका मीनिंग पूछा है। मोरल का मीनिंग होता है कॉन्फिडेंस। क्या होता है? कॉन्फिडेंस। दोस्तों वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को सपोर्ट करते हुए चलेंगे, लाइक कर लेंगे, सब्सक्राइब भी कर लेंगे। तो दोस्तों कॉन्फिडेंस होता है मोरल का मीनिंग। कॉन्फिडेंस पहला आपका ऑप्शन है अपीयरेंस, ये गलत हो गया। सेकंड एटीट्यूड है, ये भी गलत हो गया।
और आपका चौथा ये भी नहीं होगा। जो बच्चा थर्ड ऑप्शन मार के आ गया, सेल्फ कॉन्फिडेंस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों थर्ड ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आप तो आसानी से कर दोगे। इसमें पूछा था इनमें से कौन से की स्पेलिंग ठीक है। आपसे पूछा था किंडर गार्डन, किंडर गार्डन ये आएगा आपका, जहां पे आपका ए हो ई हो। ये देख लो आपका यहां पर ये गार्डन लिखा हुआ है, ये गलत हो गया। ये आपका यहां पर किंडर भी, ये भी गलत हो गया, ये भी आपका गलत हो गया। जो बच्चा सेकंड ऑप्शन मार के आ गया उनका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। पेपर बहुत बढ़िया होगा, वीडियो पूरा देख लो, एक एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। वीडियो को सपोर्ट करते हुए जरूर चलेंगे सभी बच्चे, लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब भी कर लेंगे। बाद में आप लोग भूल जाओगे, सारी ट्रिक आपको यही मिल जाया करेगी। ये आपके सामने सेंटेंस है, इसमें बताना है आपको ग्रामर में क्या गलती है। तो गाइज अगर देखा जाए इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, इसमें भी आपका कोई गलती नहीं है। यहाँ पर देख लेते हैं, ये आपका गलती है। यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आना चाहिए better off quarrel, better off quarrel, ठीक है गाइस। लेकिन आपका यहाँ पर दिया हुआ है बेटर इन क्वेरल, यानी इसी में गलती है। पहला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा, बाकी सारे ऑप्शन यहाँ पर ठीक है, पहला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है गाइस, आगे बढ़ लेते हैं। अब आपके रीजनिंग और मैथ के सवाल भी देख लेते हैं, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। आगे बढ़ लेते हैं, देख लेते हैं। तो गाइस ये गणित का सवाल पूछा गया, पंद्रह लेखों का लागत मूल्य दस लेखों के विक्रय मूल्य के समान है, लाभ प्रतिशत बताओ। देखो दोस्तों समझना ध्यान से, प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है, लाभ प्रतिशत पूछ रहा है। कैसे करेंगे? इसने पंद्रह में से दस को बेचा, कितने को बचा लिया इसने? पंद्रह में से दस जाके पांच, तो दोस्तों पांच का इसको फायदा हुआ। कितने बेचकर? दस को बेचकर। इस तरीके से करेंगे और आपको प्रतिशत निकालना है, सौ से गुणा कर दो, जीरो से जीरो कट जाएगी, पांच में दस की गुणा होगी, तो दोस्तों फिफ्टी परसेंट इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों जो आपका इस जो इस जो आपकी ये वस्तु है इसके ऊपर इसको पचास प्रतिशत का लाभ होगा। आप लोग इस तरीके से सवाल कर सकते थे। अगला सवाल भी देख लेते हैं। अगर आपने अब ये वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल ये भी पूछा गया, एक टेबल की कीमत सात सौ पचास रुपये है, चार प्रतिशत के नुकसान पर इसको बेचा गया, टेबल का विक्रय मूल्य बताओ। विक्रय मूल्य क्या होता है? सेलिंग प्राइस। अब देख लो, कीमत दी गई है यानी क्रय मूल्य दिया गया है, कॉस्ट प्राइस दिया गया है। तो दोस्तों कोई भी कॉस्ट प्राइस अपने आप में सौ प्रतिशत होता है, ये बात याद रखना। और सौ प्रतिशत की वैल्यू दी गई है क्या? सात सौ पचास रुपये। अब यहां से एक प्रतिशत की वैल्यू निकालेंगे, सात सौ पचास भाग कर देंगे सौ से, जीरो से जीरो कट जाएगी। और दोस्तों हमें चार प्रतिशत का नुकसान दिया गया है, ठीक है गाइस, ये नुकसान है हमारा। एक प्रतिशत की वैल्यू निकल के आ गई पिछहत्तर बटे दस, कितनी आ गई? पिछहत्तर बटे दस, ये आपकी एक प्रतिशत की वैल्यू है। अब हमें निकालना है चार प्रतिशत का नुकसान, तो चार प्रतिशत की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ गुणा कर देंगे चार की। जब आप इसको सोल्व करोगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पाँच से काटोगे पंद्रह बार, पंद्रह में दो की गुणा कर दोगे, पंद्रह में दो की गुणा करोगे तो दोस्तों जो आपका नुकसान निकल के आएगा, मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं, जो आपका चार प्रतिशत आएगा नुकसान निकल के आएगा वो आएगा तीस रुपये। तो गाइज हम क्या करेंगे, सात सौ पचास रुपये में से ये तीस रुपये घटा देंगे, घटाते ही हमें विक्रय मूल्य मिल जाएगा यानी सेलिंग प्राइस मिल जाएगा। कैसे मिलेगा? यह आएगा सात सौ बीस रुपये। तो दोस्तों सात सौ बीस रुपये इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। हमने क्या किया, इसके कॉस्ट प्राइस में से नुकसान को घटा दिया, हमारे पास सेलिंग प्राइस आ गया यानी विक्रय मूल्य आ गया, क्योंकि ये हमारा क्रय मूल्य था, ये हमारा नुकसान था और ये हमारा विक्रय मूल्य आ गया। सात सौ बीस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। आप अगर आप लोग ऐसे ही पढ़ाई करना चाहते हो, दो से तीन सेकंड लगेंगे चैनल को सब्सक्राइब करने में, मम्मी पापा के सपने पूरे करने में, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेने के लिए। वीडियो को लाइक भी कर देंगे, ठीक है गाइस, वीडियो को लाइक भी कर लेंगे। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, एक धनराशि ए बी सी डी के बीच में इस अनुपात में बांटी जाती है, यदि बी को यदि बी को सी से दो सौ सत्तर रुपये ज़्यादा मिलते हैं, इस बात से क्या पता चला, यानी बी और सी में कितना अंतर है, बी और सी में कितना अंतर है दोस्तों, दो सौ सत्तर रुपये।
ये बात याद रखना। और डी का हिस्सा बताना है, डी को कितना मिलेगा। तो गाइस यहाँ से क्या पता चला, ये हमारे बी और सी का अंतर है, यहाँ भी हमारा बी और सी ये रहा, इनमें अंतर कितना है, तीन रुपये का। तीन की वैल्यू क्या हो गई, ये भी अंतर है, ये भी अंतर है, तो ये होगी दो सौ सत्तर। एक की वैल्यू निकालेंगे क्या आएगी, तीन नम सत्ताईस, तीन से काटेंगे तो ये आ जाएगा नब्बे। तो गाइस हमें निकालना है डी का हिस्सा। डी का हिस्सा क्या होगा, डी का हिस्सा होगा पाँच। तो दोस्तों ये डी का हिस्सा आ जाएगा। तो यानी हमें पाँच की वैल्यू निकालनी है, पाँच की गुणा कर देंगे दोनों साइड, यह आ जाएगा पाँच नम पैंतालीस, यानी चार सौ पचास रुपये यहाँ पर डी को दिए जाएंगे। डी को कितने रुपए मिलेंगे, चार सौ पचास रुपये। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। चार सौ पचास इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइस, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल यहाँ पर मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। अगली शिफ्ट के लिए आपको best of luck, thank you so much, धन्यवाद।